दोस्तों हम मेंसे अक्सर लोग पानी को इतना साधारन समझते हैं कि हमें ऐसा लगता है कि हम जब चाहें, जैसे चाहें और जितनी मातरा में चाहें पानी पी सकते हैं लेकिन हमारा ऐसा सोचना बिल्कुल भी घालत है क्योंकि पानी देखने में जितना साधारान लगता है यह हमारे शरीर के सभी अंगों को ठीक तरह से काम करने और शरीर में बनने वाले जहरीले पदार्थ को बाहर निकालने के लिए उतना ही सरूरी होता है पेट से लिकर तोझा तक और वजन बढ़ाने से लिके वजन गटाने तक पानी एक बहुत बदा रोल प्ले करता है इसलिए पानी की सही मातरा इसके पीने का सही समय और पानी को किस तरह से पीने से क्या-क्या फाइदे और क्या-क्या नुसान होते है अगर इस बारे में जानकारी ना हो तो व्यक्ति चाहे जितनी भी अच्छी से अच्छी चीच खा ले उसका सही फाइदा शरीर को मिल ही नहीं पाता और जिसकी वज़े से भवीशे में बहुत सारी health problem को face करना पड़ता है white hits, black hits, skin का बहुत ज़्यादा oily या बहुत ज़्यादा dry होना, खाया पिया शरीर को ना लगना, जोडों में दर्द होना, शरीर की अंचाही जगों पे चड़बी का जमना, सरदर्द और चक्कर आना, वजन बढ़ाने या घटाने में दिक्कत महसूस करना, बालों का जड़ना और रातों को नेंद ना आना जैसी कई बीमारी, सरी पानी को गलत मातरा में और गलत तरीके से पीने से हो सकती है, इसलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, कि पानी हमारे लिए इतना जरूरी क्यों है, और इसका हमारे शरीर में क्या काम होता है, एक दिन में कम से कम और जादर से जादा कितना पानी पिया जा सकता है। अगर शरीर में पानी की कमी हो जाए तो उसे किस तरह से पता लगाया जा सकता है। एक बार में कितना गलास पानी पीना चाहिए और किस तरह पीना चाहिए। पानी कब-कब पीना चाहिए और कब-कब नहीं पीना चाहिए यानि पानी पीने का सही समय क्या है किस तरह का पानी होना चाहिए यानि थंडा या गर्म या फिर नॉर्मल और पानी वजन गटाने और बढ़ाने में किस तरह से मदद करता है शुरू करते हैं कि आखिर हमारे शरीर के लिए पानी इतना सरूरी क्यों है दोस्तों हमारे शरीर में 7 से 70 प्रतिशत पानी होता है और हमारे द्वारा पिये गए पानी का इस्तमाल हमारे इंटर्नल और्गन जैसे कि किड्नी, लिवर, फेफरे, पाचन तंतर और लगबख शरीर के सभी हिस्सों को ठीक तरह से काम करने और सबसे ज़्यादा हमारे शरीर की कोशिकाओं को जिन्दा रखने में होता है जवाल ये उड़ता है कि दिन भर में कम से कम और जादे से जादा कितना पानी प्या जा सकता है और अगर आपके शरीर में पानी की कमी हो गई है तो उसे किस तरह से पता लगाया जा सकता है दोस्तो शरीर में पानी की कमी होते ही पेशाप का रंग पीला पड़ जाता है, पाचन शक्ती कमजोर होने लगती है, चेहरे और शरीर की इसकी धीरे धीरे रूखी बेजान और धीली पड़ने लगती है और अगर शुरू में ही पानी के पीने के सही तरीके पर ध्यान ना दिया जाए तो ये लक्षन भविसे में गंभीर बीमारी का रूप भी ले सकते हैं इसलिए हर दिन एक नियमित मातरा में पानी का पीना बहुत जरूरी होता है अब बात आती है कि दिन बर में कितना पानी पीना चाहिए और पानी किस तरह का होना चाहिए यानि गर्म या ठंडा या फिर नॉर्मल दोस्तो उसके लिए हमें ये जानना होगा कि पानी में क्या-क्या होता है और ये कौन-कौन सी प्रॉब्लम में फाइदा पहुचाता है दोस्तो पानी में जीरो कैलरीज होने के बावद्यूद ये हमारे शरीर को हाइडरेर करके शरीर से जहरीले पदार्थ को बाहर निकालने में बहुत मदद करता है स्किन को साफ रखता है दिमागी ताकत, पाचन क्रिया, आँख, हड़ी और लगबग हमारे शरीर के सभी अंगों को ठीक तरह से काम करते रहने में बहुत मदद करता है इसलिए हमारे लिए पानी इतना सरूरी होता है कि चाहे खाये बिना कोई वैक्ति लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी के बिना कुछ दिन भी जीवित रह पाना संभव नहीं है क्योंकि मल, पसीन, पेशाब और सांस लेने के प्रक्रिया में लगबग 2 लिटर पानी हमारे शरीर से हर दिन बाहर निकल जाता है जिसे रिये स्टोर करना बहुत सरूरी होता है वैसे तो किसी भी वैक्ति को दिन भर में कितना पानी पीना चाहिए ये उस वैक्ति की सिहत, वो जहां रहता है उस जगे का मौसम उसके वजन और उसकी फिजिकल एक्टिविटीस में निरपर करता है लेकिन एक समानने व्यक्ति को दिन भर में धाई से तीन लिटर पानी जरूर पीना चाहिए जो कि एक एवरेज साइज के गलास से आट से बारा गलास होते हैं और गर्मी के मौसम में क्योंकि ज़्यादा पसीना निकलते हैं अजह पर शरीर को कोई नुकसान भी हो सकता है तो इसका जवाब भोती Simple है कि कोई भी चीज बहुत ज़्यादा नुकसान देती है ज़्यादा मातरा में पानी पीने से हमारी Kidney का काम बढ़ जाता है और खुन में Sodium के Level कम होने के Chance's बहुत ज़्यादा रहते हैं लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है, क्योंकि अकसर लोग उतना भी पानी नहीं पी पाते, जितना की पानी पीने की लिमिट होती है, और ऐसा नुकसान तब होता है, जब कोई वेक्ति 4 या 5 लिटर से भी जादा पानी पी ले, एक बार में कितना गलास पानी पीना चाहिए, और किस तरह से पीना चाहिए, दोस्तो कुछ लोगों को लगता है कि पानी को जब चाहें और जैसे चाहें पिया जा सकता है, लेकिन ऐसा सोचना बिलकुल भी सही नहीं है, क्योंकि एक ही तरह के पानी को अलग अलग तरीके से पीने से इसका शरीर पे अलग अलग तरह से असर होता है इसलिए पानी हमेसा बैट कर और धीरे धीरे पीना चाहिए जैसे कि पानी को मुह में रखकर 4-5 सेकेंड के लिए उसे इधर उधर घुमाएं और फिर निगलें ऐसा करने से हमारे मुह में मौझूद लार जो कि अलकालीन होती है पेट में जाकर पेट के एसीदिक प्रूपर्टीस को शांत करता है जिसे कि पाचन शक्ति को बढ़ाने में बहुत मदद मिलती है जबकि खड़े होकर जल्दी जल्दी पानी पीने से हमारा किड्मी उसे ठीक तर से फिल्टर नहीं कर पाता और मुह से हटा कर बॉटल से पानी पीने से पानी के साथ साथ बाहर मौझूद बहुत सारी गैस भी हमारे शरीर में परवेश कर जाती है जिससे की भविश में जोरों में दर्द शुरू होने के चांसे बहुत ज़ादा रहते हैं और पानी हमारे शरीर में इस्तमाल हुए बिना ही पेशाप के जरीए शरीर से बाहर निकल जाता है पानी गर्म ठंडा या फिर नॉर्मल होना चाहिए दोस्तों कोई भी बहुत ज़ादा ठंडी चीज़ हम खाते या पीते हैं तो हमारा शरीर पहले उसे गर्म करता है और फिर काम में लेता है पानी के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है जब हम फ्रीज में रखा ठंडा पानी पी लेते हैं तो वो हमारे पेट में पहले गर्म होता है फिर काम में आता है जब तक कि इस प्रोसेस में बहुत सारी एनर्जी वेस्ट हो जाती है और हमारे शरीर को भी इस पानी को इस्तमाल में लाने के लिए तब तक इंतजार करना पड़ता है जब तक कि पानी पेट में गर्ब नहीं हो जाता और साथ ही साथ थंडा पानी हमारे द्वारा खाये गए खाने को बहुत जादा सक्त बना देता है जिसे की पाचन करिया बहुत धीमी पड़ जाती है और कब्ज होने के चांसे बहुत जादा हो जाते है इसलिए पानी हमेशा ही नॉर्मल या फिर हलका गर्म ही पीना चाहिए क्योंकि हलका गर्म पानी को हमारा शरीर तुरंद काम में लेता है और हमारे दोरा खाय गए खाने को तोड़ने में भी हलका गर्म पानी बहुत मदद करता है जिसे पाचन शक्ती बढ़ती है, और पेट भी खुलकर साफ होता है पानी कब-कब पीना चाहिए, और कब-कब नहीं पीना चाहिए दूस्तों यह ऐसी बाते हैं, जहां अक्सर लोग गलती करते हैं, और बीमारी के शिकार हो जाते हैं पानी कब पीना चाहिए इससे जादा ये जानना ज़रूरी है कि पानी कब नहीं पीना चाहिए इसलिए पहले हम जान लेते हैं कि पानी कब नहीं पीना चाहिए और फिर हम जानेंगे कि पानी कब पीना चाहिए खाना खाने के बाद वैसे तो खाना खाते वक्त पहले या बाद में एक या दो घुट पानी पीने में कोई बुराए नहीं है बलकि खाना खाने से पहले एक या दो घुट पानी पीने से सूखे खाने भी गले से आसानी से उतरते हैं और हिच्की भी नहीं आती लेकिन यहाँ एक या दो घुट कहने का मतलब है कि गला भीगने जितना ही पानी पीना लेकिन खाना खाने के दौरान पहले या बाद में ग्लास भरकर या जादा मातरा में पानी पीना बिल्कुल भी सही नहीं है क्यूंकि खाना खाने के तुरंट बाद पानी पी लेने से ये हमारे दुआरा खाये गए खाने को बहुत पतला बना देता है और हमारे पेट में पाचक रस भी ठीक से नहीं निकल पाते हैं जिससे पाचन क्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है इसलिए पानी हमेशा खाना खाने के 45 मिनट से एक घंटा बाद ही पानी पीना चाहिए रात को सोने से तुरंट पहले या अचानक नींद खुलने पर पानी पीकर सोना दोस्तो दिन के समय पानी हमारे लिए जितना फायदा मंद होता है उसी तरह रात के समय जादा पानी पीने से नुकसान भी हो सकता है क्योंकि सोते वक्त हमारा शरीर एक्टिव नहीं रहता जिसे पानी हमारे शरीर में ठीक से इस्तेमाल हुए बिना ही किड्नी में फिल्टर होने के लिए पहुँच जाता है जहां ये हमारी किड्नी को बहुत नुकसान पहुचाता है और नीम से उठकर बार बार ट्वालेट जाने की भी जरूरत पढ़ सकती है जिसे की दोबारा नीद आने में बहुत मुश्किलों का सामना करना पढ़ता है इसलिए जितना हो सके दिन के टाइम ही पानी की लिमिट को पूरा करने की कोशिश करना चाहिए और साथी दो बार पानी पीने के बीच कम से कम 45 मिनत से एक घंटे का गैप जरूर रखना चाहिए क्योंकि जल्दी जल्दी पानी पीते रहने से पानी हमारे शरीर में इस्तमाल हुए बिना ही पेशाब के जरीए बाहर निकल जाता है और इससे जल्दी जल्दी पेशाब आने की समस्या भी शुरू हो सकती है इसलिए जब आपको लगे कि आपका पेशाब पीला नहीं है बलकि पानी के तरह बिल्कुल साफ है तो इसका मतलब होता है कि फिलहाल आपकी बाड़ी को पानी के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है इसलिए पेशाब करने के बाद पानी पीने के लिए कम से कम 15-20 मिनट का गैप जरूर रखें ताके हमारी किड्नी को रिस्ट लेने के लिए थोड़ा मौका मिल सकें नहीं तो जल्दी जल्दी पानी पीते रहने से बार बार पेशाब आने और पेशाब को ठीक से रोक ना पाने की समस्या सुरू हो सकती है फल खाने के बाद अकसर फल और ऐसे सबजी जिसे खीरा और टमाटर जैसी चीजों को अगर आपकचा खाते हैं तो उसके तुरंत बाद पानी बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए और उसी तरह केला, तर्बूस, अनार, संतरे और दूसरे फल खाने के बाद भी तुरंत पानी बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से खाई हुई चीज बहुत सक्त हो जाती है जिसे पाचन क्रिया धीमी पड़ जाती है साथ ही साथ बहुत जादा गर्म चीजे जैसे कि चाय, कॉफी और सूप जैसी चीजों को पीते हैं तब भी आपको तुरंत पानी बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इन चीजों को पीने के बाद तुरंत पानी पीने से दाउन और मर्सूरों को नुक्सान पहुंसता है अब हम बात करते हैं कि कब-कब पानी पीना शाही है यानि पानी पीने का सही समय क्या है दोस्तो जिस तरह हम खाना खाने से पहले प्लेट को धो कर साफ करते हैं, फिर खाते हैं उसी तरह हमें हर सुबा कुछ भी खाने या पीने से पहले अपने पेट की सफाई ज़रूर करनी चाहिए जिसके लिए पानी से बहतर और कुछ भी नहीं सुबा खाली पेट पानी पीने से रात को सोते वक्त पेट में बनने वाले जहरी लेपदार्थ की काफी हद तक सफाई हो जाती है लेकिन जो लोग खाली पेट पानी पिये बिना ही कुछ भी खाते या पीते हैं और उसी तरह रात के समय पानी कमा तरह में पीना चाहिए और रात का खाना खाने के दो घंटे बाद पानी के जगा दूद का सेवन करना चाहिए क्योंकि दूद में मौझूद प्रोटीन पूरी रात शरीर को धीरे धीरे एनरजी प्रदान करता है और इसमें मौझूद क्रिप्टोफिन नाम का एमिनो ऐसी डिमाग को शांत करके अच्छी नीन दिलाने में बहुत मदद करता है। दिन में जब भी आप पानी पिएं तो दो बर पानी पीने के बीच लगबए एक घंटे का अंतरा लगते हुए पानी पीने का खास खराआ लखें। लिए exercise के दौरान एक बार में एक चौथाई ग्लास या फिर दो से तीन घुट पानी ही पीना चाहिए। और फिर जब भी आपको प्यास लगे तो फिर से आप एक चौथाई पानी यानि के दो से तीन घुट पानी पीए। exercise खतम करने के आधे से एक घंटे बाद आप ग्लास पर कर भी पानी पी सकते हैं। लेकिन exercise के दौरान थोरी थोरी मातरा में पानी पीना चाहिए। पानी के इस तरह से इस्तमाल करने से हमारी सिहत से जूरी लगभग बहुत सी प्राबलम काफी हद तक ठीक हो जाती है। आपको अपनी सेहत में इन्शाला बहुत ही अच्छा सुधार महसूस होने लगेगा। तब आप वापस आकर वीडियो के नीचे कमेंट करके अपना कीमती फीड़बेक देना बिलकुल भी ना भूलें। और हो सके तो इस वीडियो को लाइक, फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल भी ना भूलें। ताकि उन्हें भी सही जानकारी मिल सकें। और तब तक के लिए अपना ख्याल लगें। अल्लाह अपीस।